Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो Directorate of Education GNCT of Delhi की तरफ से उनतीस अक्टूबर 2021 के लिए मैथ्स की वर्कशीट है, worksheet number hundred, class five के लिए वर्कशीट है। Learning आउटकम क्या रहेगा? To find angles around us and classify them. हम एंगल्स के बारे में और ज़्यादा पढ़ेंगे और उनको क्लासीफाई, उनको आ, कैसे हम बांट सकते हैं, कौन सा एंगल किस टाइप का होता है, तो वो हम पढ़ेंगे। यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। तो आज हम पढ़ते हैं बड़ा कोण और छोटा कोण। आपने पिछली वर्कशीट में देखा था कि स्वाति ने तिल्लियों से कोण बनाए थे। स्वाति के दोस्त सुखमन ने तिल्लियों से अपना नाम लिखा। उसने अपने नाम में कोण भी ढूंढे। तो देखो उसने अपना नाम लिखा S U K H M A N, Sukhman, ठीक है। और इनमें जो है कोने जितने भी थे उनमें कोने ही जो होते हैं वही हमारा कोण बनाते हैं। तो जितने भी कोण थे वो सारे उन्होंने मार्क कर लिए। तो देखो ये कोण है, ये ये ये, ठीक है। ऐसे ही फिर हम यू में देखेंगे, ऐसे ही हम यू में देखेंगे तो यू में भी एक कोण ये है और एक कोण ये है। ऐसे ही जब के में देखा तो ये पूरा ये वाला कोण है, ठीक है। ऐसे ये एच में है, एक कोण ये और एक कोण ये, फिर एम में एक ये, फिर ये और फिर ये, और ए में एक ये, ये वाला और ये वाला, एन में भी ये वाला कोण और ये वाला कोण, ठीक है। आप भी अपना नाम अंग्रेजी में लिखकर उसमें छिपे कोण ढूंढने का प्रयास कीजिए। तो आप भी क्या करेंगे, अपना नाम जो है अंग्रेजी में लिखेंगे और उसमें जो कोण है उनको ढूंढने का प्रयास करेंगे। क्या आप जानते हैं कि जब तिल्लियां अंग्रेजी के अक्षर एल की तरह खुलती है तो वे समकोण राइट एंगल बनाती हैं। जब भी जो तिल्ली होती है वो ये इस तरीके से अगर खुलेगी तो वो कैसा एंगल बनाती है, समकोण यानी कि राइट एंगल बनाती है। तो देखो ये एल की तरह खुली हुई है, ये भी एल है, ये उल्टा एल है, ये भी उल्टा एल है और ये भी उल्टा एल है, लेकिन ये है तो एल की तरह ही ना। तो ये जो कोण है ये सारे के सारे कैसे हैं, ये समकोण है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, प्रत्येक चित्र में एक कोण दिखाया गया है, यहाँ दिखाए गए हैं कोण। अंदाजा लगाइए कि कोण का माप क्या होगा। तो आपको बताना कि कोण का माप क्या होगा। तो देखो ये कैंची है, कैंची के बीच का ये जो कोण है इसका बताना आपको, ये बताना कि या कि क्या ये समकोण से छोटा कोण है, ये समकोण है या समकोण से बड़ा कोण है। तो देखो अगर ये एल की तरह होता तो ये समकोण होता, लेकिन अब ये एल अंदर की तरफ है, इस तरीके से है, तो ये समकोण से छोटा कोण होगा। और अगर ये एल से ज़्यादा खुला हुआ होता, मान लो ये एल था और अगर ये इस तरीके से खुला हुआ होता एल इस तरीके से, तो ये समकोण से बड़ा होता। लेकिन अब ये अगर ये एल है तो ये एल से अंदर की तरफ बंद है, तो इसलिए ये समकोण से छोटा कोण होगा। उसके बाद ये देखो स्टॉप में ये वाला एंगल पूछा हुआ है, ये जो कोण है ना ये वाला इसके अंदर, तो देखो ये एल इस तरीके से होता, लेकिन ये एल से ज़्यादा खुला हुआ है, देखो ये, ठीक है, इस तरीके से खुला हुआ है ये, ये एल से ज़्यादा है, तो इसलिए कैसा होगा, समकोण से बड़ा कोण। आगे देखते हैं, ये जो है इसमें देखो ये बिल्कुल एल बना हुआ है, है ना, इस तरीके से, तो ये कैसा हुआ, एल वाले कौन से होते हैं, समकोण। अब ये देखो ये काइट, काइट का आप एक चीज़ और याद रख सकते हैं कि पतंग में हमेशा जो आमने सामने वाले एंगल्स होते हैं वो समकोण ही होते हैं, जैसे ये और ये समकोण ही होगा और ये और ये भी समकोण होगा। और वैसे भी आप देख सकते हो कि ये एल की शेप बना रहा है, तो इसलिए ये कैसा एंगल है, ये समकोण है, ठीक है, तो ये भी क्या हो गया, समकोण। अगला देखते हैं, ये जो मैन की बाजू है ये कैसा एंगल बना रही है, देखो ये एल से ज़्यादा खुला हुआ है ये, ठीक है, एल ऐसे होता लेकिन ये एल से ज़्यादा खुला हुआ है इस तरीके से, एल इस तरह तरफ खुला हुआ, तो इसलिए कैसा हो जाएगा, समकोण से ज़्यादा वाला कोण, ठीक है। अब अभिभावकों के लिए सुझाव रहेगा कि समकोण की समझ पक्की करने के लिए बच्चों से अलग-अलग जगह पर बनने वाले समकोण जैसे कि मेज़, अलमारी के कोने, दीवार आदि के बारे में चर्चा कीजिए। और कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ाई में सुरक्षित रहने के लिए सभी मास्क ज़रूर पहने। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।